हेलो दोस्तों, मैं vikash और बिना कोई टाइम पास आप देख रहे हैं Tech helper vikash। तो चलिए बिना कोई टाइम पास बिना कोई बकवास वीडियो शुरू करते हैं। आज के वीडियो में मैं आप लोगों को Facebook का password Change करना बताऊंगा। तो उसके लिए सबसे पहले आपको अपना Facebook ओपन करना है दोस्तों। Facebook और Facebook लाइट का सेटिंग कुछ अलग हो सकता है। अभी मैं आप लोगों को Facebook में अपना Password Change करके दिखाने वाला हूं। तो उसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर राइट कॉर्नर पर देख सकते हैं थ्री लाइन का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाएंगे। कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको लास्ट में एक ऑप्शन देखने को मिलता है सेटिंग्स एंड प्राइवेसी का, ठीक है। सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, जैसे सेटिंग्स का, प्राइवेसी शॉर्टकट का, your time on Facebook का, ठीक है। तो सिंपली आपको प्राइवेसी शॉर्टकट्स पे क्लिक कर देना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, जैसे review a few important privacy settings और manage your location setting, update your personal information, change your password का, ठीक है। यहाँ पे अबाउट सिक्योरिटी में चेंज your password का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है सेकंड नंबर पे। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फर्स्ट में ऑप्शन आ रहा है करेंट पासवर्ड का, उसके बाद न्यू पासवर्ड का, उसके बाद रीटाइप न्यू पासवर्ड का। तो सिंपली आपको पहले वाला पासवर्ड जो अभी है वो टाइप कर देना है, करेंट पासवर्ड। तो सिंपली मैं अपना करेंट पासवर्ड टाइप कर देता हूँ दोस्तों। तो यहाँ पे मैंने अपना करंट पासवर्ड टाइप कर दिया। अब सिंपली आपको सेकंड वाले पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं न्यू पासवर्ड का ऑप्शन आ रहा है। तो अब आप जो न्यू पासवर्ड रखना चाहते हैं, ठीक है, जो अभी का करंट पासवर्ड है उसको चेंज करके आप जो न्यू पासवर्ड रखना चाहते हैं आपको सिंपली वो वाला पासवर्ड यहाँ पे टाइप करना है। तो सिंपली मैं न्यू पासवर्ड यहाँ पे टाइप कर लेता हूँ। उसके बाद फिर से वही पासवर्ड जो अभी आप रखना चाहते हैं रीटाइप आपको करना है, फिर से यहाँ पे लिखना है। तो सिंपली मैं न्यू पासवर्ड यहाँ पे लिख लेता हूँ दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपली मैं न्यू पासवर्ड लिख देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने न्यू पासवर्ड अब लिख लिया है दोस्तों, ठीक है। अब सिंपली यहाँ पे आपको सेव चेंज का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, तो सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा दोस्तों। Log out of other devices password change का ऑप्शन आ रहा है। आपने पासवर्ड चेंज कर दिया तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पासवर्ड चेंज्ड का ऑप्शन आ रहा है। If you think someone else may have known your old password, it's a good idea to log out of any other phones and computers and check for recent changes to your account, ठीक है। तो यहाँ पे आपका पासवर्ड अब चेंज हो चुका है। अब यहाँ पे आप review other device, other device में आप लॉगिन कर सकते हैं, रिव्यू कर सकते हैं, या तो फिर आप जो डिवाइस में पासवर्ड चेंज किए हैं उसी में लॉगिन रहना चाहते हैं तो सिंपली आपको नीचे वाले पे क्लिक करना है। नीचे वाले पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टे लॉग्ड इन का ऑप्शन आ रहा है। सिंपली आपको कंटिन्यू कर देना है। कंटिन्यू आप जैसे ही करेंगे तो कुछ इस टाइप का इंटरफेस ओपन हो जाएगा, जो कि आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली आपको बैक आ जाना है। यहाँ पे अब आपका पासवर्ड चेंज हो चुका है दोस्तों, ठीक है। अब आप इस पासवर्ड से कभी भी अपना Facebook अकाउंट ओपन कर सकते हैं।